सो, जब भी SEBI की तरफ से Nippon India स्मॉल कैप या Nippon India Mutual Fund के लिए कुछ भी खबर आती है तो हम जैसे इन्वेस्टर का दिल न धड़कने लगता है और ये सोचने में आता है कि साहब क्या हो सकता है, क्योंकि मैक्सिमम लोग ने जो इन्वेस्टमेंट किया है, या तो निप्पॉन की बात करें, एसबीआई की बात करें, Quant की बात करें, पराग पारिख फ्लेक्सी की बात करें, तो कभी-कभी लगता है ना भाई साहब SEBI ना हाथ धो के पीछे पड़ गया है। अब अब उन्होंने क्या तीन डिसीजन लिए हैं और मुझे लगता है थोड़ा सा ये रिस्ट्रिक्शन जो लगा दिया है ना, थोड़ा सा इंपैक्ट पड़ सकता है फ्यूचर को लेके, और ये उतनी अच्छी खबर नहीं है, तो सबका स्वागत करूंगा आज की वीडियो में। देखो यार, SEBI की तरफ से एक और इंपॉर्टेंट न्यूज और इन्होंने ना कुछ रिस्ट्रिक्शंस और लगा दिए हैं। पता नहीं, I don't know क्या फ्यूचर में प्रेडिक्शन हो सकता है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट तीन न्यूज सबके सबको सामने देखने को मिल रही है। सबसे पहला हो गया भाई साहब, इन्होंने ना जितने भी इनफ्लोज, जो भी बाहरी तौर पे हम लोग ईटीएफ में इन्वेस्ट करते हैं एज ए इन्वेस्टर, तो उन्होंने भाई साहब रो, रोक लगा दी है कि आप ना ओवरसीज, मतलब इंडिया के बाहर जो भी ईटीएफ है, जैसे हमारा देश में ईटीएफ होता है उसी तरह इंडिया के बाहर भी एक्सचेंज ट्रेडेड फंड है, तो SEBI ने क्लियर कह दिया है कि साहब सबसे पहले ना आप बाहर के एक्सचेंज ट्रेडेड फंड में आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते। पराग पारिख फ्लेक्सी कैप हम जानते हैं कि वो लोग पर्टिकुलर स्टॉक्स में इन्वेस्ट करते थे, तो अब SEBI ने कहा कि भाई साहब स्टॉक्स में आप तो ठीक है, लेकिन आप ग्रुप ऑफ स्टॉक्स में एक्सचेंज ट्रेडेड फंड में आप ट्रेड नहीं कर सकते, क्योंकि उसके कारण भी म्यूचुअल फंड में इनफ्लोज आता है। देखो इसके कारण नुकसान क्या हो सकता है हमारा, कि जो स्टॉक्स की वैल्यू हम देखते थे या बाहरी स्टॉक्स या ईटीएफ से हमें जो मुनाफा मिलता था ना, वो शायद अब नहीं मिल पाएगा। ये रूल आज से उन्होंने लागू कर दिया है, आज 22 तारीख है, आज से इंस्ट्रक्शन चालू कर दिया है। तो भाई साहब ये ना SEBI ने क्लियर बोल दिया है association of mutual fund India को, साहब आप अपने एमसी वालों को बोलो कि ऐसा ना करें, क्योंकि ऑलरेडी हमारा इनफ्लोज बहुत ज्यादा हो गया है और जब से ये स्ट्रेस टेस्ट हुआ था ना, इसके बाद लगातार ये लोग नए डिसीजन लेते जा रहे हैं। तो ये मेरे ख्याल से यार पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड जैसे या बहुत सारे फंड जैसे एसबीआई अपॉर्चुनिटी फंड की बात करें, हम लोग कुछ अपॉर्चुनिटी, कुछ मतलब फंड्स या कुछ हम लोग ना रिटर्न्स बाहर के जो ईटीएफ है ना उनसे हम लोग ले लेते थे। नाउ ये रिस्ट्रिक्शंस बोल दिया गया है, जो मेरे ख्याल से थोड़ा सा डिसीजन सही नहीं है। ये तो चलो पहला धमाकेदार जो झटका लगा है ना SEBI की तरफ से हमें, ये पहला झटका। अच्छा टेंशन मत लो आप लोग, एज ए रिटेल इन्वेस्टर हमें क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है अभी बताऊंगा वीडियो में लास्ट में। लेकिन सेकंड डिसीजन देखो कि भाई साहब सेकंड डिसीजन SEBI ने क्या लिया। अब सेकंड डिसीजन भी आप ना, I don't know आपको इसमें कैसा लगेगा, लेकिन मेरे ख्याल से ये डिसीजन भी ना मुझे तो समझ में नहीं आया। SEBI ने यह कहा कि रिसेंटली निप्पॉन इंडिया जो म्यूचुअल फंड वालों है ना, निप्पॉन इंडिया में पहले क्या होता था स्मॉल कैप में, अगर आप एक महीने के अंदर पैसे निकालते हो ना, केवल एक परसेंट एग्जिट लोड लगेगा, इसके बाद फ्री हो जाओगे आप। मतलब केवल अगर गलती से आपने इन्वेस्ट कर दिया है और आप चाह रहे हो कि सर मुझे तो फ्री होना है, मुझे पैसे निकालना है, तो एक महीने तक आपको कुछ भी करके पैसे को रखना ही रखना पड़ेगा, है ना। एक महीने के अंदर ये फ्री हो जाओगे आप। लेकिन अब क्या कर दिया उन्होंने, अब एग्जिट लोड को बढ़ा के साहब एक साल कर दिया है। अगर आपने इन्वेस्ट कर दिया है निपॉन में तो देखो आपको एक साल तक रहना ही रहना पड़ेगा। एक साल के बाद जब निकालोगे तब आपको वन परसेंट लगेगा। तो थोड़ा सा ये हो गया है कि जो लोग अब इन्वेस्ट कर देंगे ना उनको लगातार रिमेन इन्वेस्टेड ही रहना पड़ेगा। तो मेरे ख्याल से इस पे ज्यादा असर नहीं पड़ेगा। देखो एग्जिट लोड पहले भी लगता था, तो मेरे ख्याल से अगर निपॉन इंडिया जैसे म्यूचुअल फंड में आप इन्वेस्ट कर रहे हो जिसका रिटर्न अच्छा खासा है, अगर पिछले पंद्रह सोलह सालों की बात करें तो आप अगर कर रहे हो तो एक सोच समझ के करो, एक निश्चित अमाउंट आपने जो प्लान कर लिया है, क्योंकि हम अगर निपॉन इंडिया से हम एग्जिट लेना चाह रहे हैं तो उसके पीछे दो रीजन हो सकता है। या तो आपके अमाउंट आप बढ़ाना चाह रहे हो, या आपने पहले रेगुलर फंड में इन्वेस्टेड किया हो और अभी आप डायरेक्ट फंड में करना चाह रहे हो। तो उस कंडीशन में क्या होता है, अगर आपने बैंक से किए हो या आपने एडवाइजर से करवा के रखा है, क्योंकि आपको पता है दोनों में, दोनों के रिटर्न में एक परसेंट का डिफरेंस आ जाता है। लॉन्ग टर्म की बात करें, मैंने वीडियो बनाया है, तो अगर उस केस में आप उसको कन्वर्ट करना चाह रहे हो तो आपको सबसे पहले जो रेगुलर फंड जितने भी उसको सबको पहले आपको फंड निकालना पड़ेगा। तो ऐसे केसेस में आपको एक परसेंट लग जाएगा। इसीलिए मैं कहता हूं कि जब भी आप प्लान करो प्रॉपर समझ के कि भाई साहब मुझे कितना अमाउंट इन्वेस्ट करना है। स्टेप अप SIP आप कर सकते हो, उसमें कोई चार्ज नहीं है, लेकिन जब पूरा अमाउंट आप निकालोगे तब एग्जिट लोड की बात हो रही है वो चीज। तो ये, ये इंपॉर्टेंट है। और सबसे बड़ा जो इंपॉर्टेंट अपडेट मिला, ये तो दो आपको समझ में आ गया होगा। तीसरा अपडेट है कि साहब अब Nippon India Mutual Fund में ना पहले लोग क्या करते थे, जो बड़े इन्वेस्टर थे वो ना एक दिन में, कुछ लोग वीकली SIP करते हैं, आपको पता है वीकली SIP भी होती है, कुछ लोग पर डे के SIP भी करते हैं, कुछ लोग मंथली SIP भी करते हैं। तो जो लोग बड़े इन्वेस्टर हुआ करते थे वो एक दिन में कभी-कभी एक लाख रुपए के SIP कर दिया उन्होंने, एक दिन में दो लाख कर दिया, क्योंकि पहले रिस्ट्रिक्शंस थी, लगभग पांच लाख पर डे के भी SIP लोग करते थे, समझ गए ना, पांच lakh per day Nippon India mutual funds में आ रहा है। लेकिन अब पूरी तरह रिस्ट्रिक्ट हो गया है सर। आप इंडिविजुअल, आपका पैन नंबर है, इंडिविजुअल आप पचास हजार से ज्यादा एक दिन में आप ना तो SIP कर सकते हो, ना तो एसटीपी कर सकते हो, मतलब ना सिस्टमैटिक ट्रांसफर प्लान कर सकते हो, ना सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान कर सकते हो। तो अब ये रिस्ट्रिक्शंस इसलिए हुई है क्योंकि SEBI को लगातार ये चीज अनुभव पहले ही साथ था कि देखो यार बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स का इनफ्लोज बढ़ गया है हमारे अंदर और जिसके कारण ना लगातार बहुत सारे स्टॉक से मैनिपुलेशन देखने को मिल सकता है। तो ये डिसीजन जो लिया गया है मेरे ख्याल से ये डिसीजन अच्छा लिया गया है। देखो कुछ डिसीजन अगर उनके माध्यम से अच्छे लिए गए हैं तो अच्छे बोलूंगा या अपन बोलेंगे, लेकिन भाई साहब ये डिसीजन मुझे लगता है कि ये डिसीजन अच्छा नहीं लग रहा है मुझे कि आपने ये डिसीजन लिया है, ठीक है। क्योंकि देखो आरबीआई भी यहां बीच में नहीं आ रहा है। हम तो इंतजार कर रहे हैं कि साहब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आए, अपनी कुछ राय दे, लेकिन आरबीआई यहां नहीं आ रहा। I don't know क्या चल रहा है दोनों के बीच में, लेकिन सर ये अपडेट है। अब इससे इन्वेस्टर को क्या फर्क पड़ेगा? देखो, हम लोग जो छोटे इन्वेस्टर हैं, कोई फर्क नहीं पड़ना है मेरे दोस्त। आप जैसे इन्वेस्टमेंट आप कर रहे हो, लगातार इन्वेस्टमेंट करते रहो, सबसे अच्छी राहत की खबर ये है। लेकिन जो बड़े पैसे वाले लोग हैं, जो एक दिन में पचास हजार से ज्यादा sip करते हैं और उनकी sip केवल मंथ में उन्होंने कर रखा है या वीकली कर रहे हैं, तो साहब उनके लिए रिस्ट्रिक्शंस है कि आप एक दिन में पचास हजार से ज्यादा नहीं इन्वेस्ट कर सकते हो निप्पॉन म्यूचुअल फंड में। आप चाहे बात करो, आ, मिड कैप की बात करो, आप लमसम की बात करो, सर एक दिन से ज्यादा मोर देन फिफ्टी थाउजेंड आप लमसम नहीं कर सकते हो, क्योंकि कुछ लोग उसको एज sip फॉर्म में लेते हैं, कुछ लोग लमसम फॉर्म में लेते हैं, तो आप उसको नहीं ले सकते हो। क्योंकि देखो रिसेंटली निप्पॉन ने क्या कह दिया था कि सर मुझे ना सत्ताईस दिन लगेंगे फिफ्टी परसेंट स्मॉल कैप, फिफ्टी परसेंट आपका पैसा निकालने में। तो ये जो स्टेटमेंट दिया था ना, इसके कारण ये सारा कुछ हुआ है। तो मैं रिटेल इन्वेस्टर से ही कहूंगा कि सर हमारे लिए कोई टेंशन की बात नहीं है। अभी देखो SEBI का डिसीजन लिया है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, आप लगातार इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। लेकिन हां, जो लोग एक दिन में मोर देन फिफ्टी थाउजेंड की इन्वेस्टमेंट करते थे Nippon India Mutual Fund में, सर आपको थोड़ा सा रुकना पड़ेगा, आप इससे ज्यादा नहीं कर सकते, मिनिमम कर सकते हो, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं ना। आप अगर निप्पॉन में नहीं कर सकते हो साहब, तो निप्पॉन के अलावा बहुत सारे म्यूचुअल फंड हैं जिसमें आप बढ़िया खासा इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, मोर देन वन लाख कर सकते हो, टू लाख कर सकते हो, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो टेंशन मत लेना। ये रिसेंट खबर आई, इसीलिए अपडेट देना आपको बहुत जरूरी था, राइट। बाकी चैनल बने रहो, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो जो आने वाली है ना, वो है sip का रूल नंबर एट फोर थ्री, एक ऐसा रूल जिसमें केवल आपको आठ साल काम करना पड़ेगा, इसके बाद आपको पैसे कमी नहीं होगी। तो तीन दोस्तों की कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो जरूर देखना, बिल्कुल मिस मत करना, राइट। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।